हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका इस बेहतरीन यूट्यूब चैनल पे। कैसे हो आप सब? सो, पहली दफ़ा इस सेशन में आए हैं तो इस सेशन को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और चैनल को Subscribe करिएगा, बेल आइकन में ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आप एक भी Lecture मिस ना करें। Rapid revision rapid revision notes जो है 2.0 इस टेलीग्राम के ऊपर अवेलेबल है। हर दिन पाँच बजे शाम को नोट्स आ जाता है, तो आप सबको इस टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जा, जाना चाहिए। और हम लोग डेली आठ बजे अनअकैडमी के ऊपर चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट करते हैं जो बहुत कमाल का होता है, वो फ्री होता है। आ, दो जनवरी से बहुत ही कमाल का चीज़ आ रहा है, that is called unit wise mock test. मैंने एक कम्युनिटी पोस्ट किया था कि आपको क्या पसंद है, पूरा फुल मॉक टेस्ट पसंद है या यूनिट वाइज है या चैप्टर वाइज है। तो बहुत सारे बच्चों ने कहा कि चैप्टर वाइज तो मैंने बहुत सारा चीज़ कर लिया, अब हमें यूनिट वाइज प्रैक्टिस करना है। हम चार चार जो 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 भी उस चैप्टर के यूनिट होंगे वो यूनिट हम कंप्लीट करेंगे और फिर आप हमें आठ बजे डेली प्रैक्टिस कराइएगा हमारा यूनिट वाइज। तो अब हम यूनिट वाइज प्रैक्टिस करने वाले हैं, राइट, यूनिट वाइज प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो आप सब जो है आ, आ सकते हैं दो तारीख से आठ बजे, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, एक भी पैसा नहीं लगेगा। और मेरे बैच के साथ जुड़ सकते हैं। अभी अभी जस्ट स्टार्ट ही हुआ है तो ज़्यादा कुछ हुआ नहीं है इस बैच के अंदर, तो आप सब जुड़ सकते हैं और बेहतर से बेहतर स्कोर कर सकते हैं। कोड में Dr S K Singh use करना है, है ना, कोड में Dr S K Singh use करना है और आ जाना है, ठीक है जी। चलिए, हम Photosynthesis कर रहे थे और Photosynthesis का हमारा बीच का पोर्शन छूट गया था, है ना, तो हम यहीं से शुरू करते हैं, ठीक है, यहीं से शुरू करते हैं Photosynthesis, यहीं से शुरू करते हैं, ठीक है, क्योंकि बीच का पोर्शन कुछ इंटरनेट के कारण छूट गया था। चलिए, हेलो हाय सबको, hello hi, good good morning, good good morning, good morning, good morning Avneet, Pinky, Sudhir. फटाफट सेशन को लाइक कर दीजिएगा। तो प्रिस्ले ने एक एक्सपेरिमेंट किया था। क्या एक्सपेरिमेंट किया था कि उन्होंने एक कैंडल रखा था और कैंडल के अंदर कैंडल रखा था और एक चूहा रखा था, मतलब एक ट्रांसपेरेंट जार था, ठीक है, ट्रांसपेरेंट जार था। जो बच्चे अभी से जुड़ रहे हैं तो मैंने Photosynthesis का वन शॉट पहले डाला हुआ है, कुछ इंटरनेट के कारण नहीं हो पाया था वो पूरा, तो आप सब देख लीजिएगा, यहाँ तक मैंने करवाया था। इसका नोट्स मैं टेलीग्राम के ऊपर शेयर कर दूंगा। तो एक ट्रांसपेरेंट जार के अंदर उन्होंने ये रखा हुआ था, तो देखा कि आ, कुछ समय बाद मतलब कैंडल भी बुझ गया और चूहा भी मर गया, ठीक है, कैंडल भी बुझ गया और चूहा भी मर गया। इसका मतलब ये है कि इस कैंडल को कॉन्टिन्यूअस जलने के लिए ऑक्सीजन चाहिए और इस चूहे को कंटिन्यूअस जिंदा रहने के लिए क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए। दोनों को ऑक्सीजन चाहिए, बट वो बिल्कुल क्लोज था, है ना, तो ऑक्सीजन तो आ, मिल नहीं पाया, ठीक है, ऑक्सीजन नहीं मिल पाया, तो ये भी मर गया और ये भी बुझ गया। इन्होंने दूसरे एक्सपेरिमेंट में क्या किया है कि एक मिंट का पौधा डाल दिया और ट्रांसपेरेंट के कारण सूरज की रोशनी इसके अंदर जाती थी, है ना, ट्रांसपेरेंट जार था तो जो सन है वो आराम से, सनलाइट आराम से इसके अंदर जाता था। और आपको पता है कि photosynthesis के दौरान, photosynthesis के दौरान क्या प्रोड्यूस होता है? यस, कमेंट करके बताइए बेटा, क्या प्रोड्यूस होता है? ऑक्सीजन प्रोड्यूस होता है। और ये ऑक्सीजन इस कैंडल के लिए सहायक है और इस चूहे को जिंदे रखने के लिए सहायक है। तो इन्होंने कहा कि यार photosynthesis के दौरान ऑक्सीजन प्रोड्यूस होता है, and that oxygen is very vital for the living organism, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, ऑक्सीजन की बड़ी भूमिका होती है। तो देखिए उन्होंने क्या कंक्लूड किया कि they place a mint plant of the same jar and continue to burn. तो मतलब सेम एक्सपेरिमेंट किया, ठीक है, जो यहाँ पे लिखा हुआ है। He conclude that burning candle of an animals breathe an air after some time animal may be die and they place a mint plant. उन्होंने एक मिंट प्लांट को उसके अंदर प्लेस किया एंड uh, उन्होंने देखा कि the mouse stay alive, mouse stay alive and candle continue to burn. जब तक उसे मतलब ख़त्म नहीं हो जाता तब तक वो बर्न कर रहा है। इसका मतलब ये है कि इसके लिए हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। एक इंजन हाउस का एक्सपेरिमेंट था, वो बहुत इंपॉर्टेंट था और इससे क्वेश्चन पूछा जाता है। इंजन हाउस का एक्सपेरिमेंट से क्वेश्चन था कि इंजन हाउस ने कहा कि sunlight is very essential for the plant process, plant process है ना। प्लांट photosynthesis के दौरान प्योरीफाई एयर को प्रोड्यूस करता है, they produce a purified air, ठीक है। तो दो स्टेटमेंट आपको इंजन हाउस के जानने हैं। पहला कि photosynthesis के दौरान प्लांट एक प्यूरिफाइड एयर प्रोड्यूस करता है, and what is the purified air? No other than that is oxygen. और सनलाइट बहुत ज़रूरी है, सनलाइट के बिना photosynthesis नहीं होता है। तो अगर साइट के बारे बारे में बात करें तो site of photosynthesis, site of photosynthesis क्या है बेटा? पहले तो हम स्टोमेटा के अंदर जाएंगे। जब हम स्टोमेटा के अंदर जाते हैं, स्टोमाटा के अंदर जाते हैं, छोटे छोटे पोर्स होते हैं और पोर्स लीफ के लोअर पोर्शन पे सबसे ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो स्टोमेटा के जब हम अंदर जाएंगे तो आपको क्या मिलेगा? मेसोफिल सेल मिलेगा, राइट, मेसोफिल सेल मिलेगा। और मेसोफिल सेल के अंदर जाएंगे तो आपको क्लोरोप्लास्ट मिलेगा, क्लोरोप्लास्ट मिलेगा। क्लोरोप्लास्ट के अंदर देखेंगे तो आपको क्लोरोफिल मिलेंगे, ठीक है। और कुछ एसेसरी पिगमेंट्स भी आपको मिलेंगे, एसेसरी पिगमेंट्स भी मिलेंगे। तो ये एक्चुअल साइट के बारे में बात करें कि where the photosynthesis take place, the answer is mesophyll cell, the answer is mesophyll cell, क्योंकि मेसोफिल सेल के अंदर ही photosynthesis होता है, क्योंकि इसी सेल के अंदर आपको सारे क्लोरोफिल, कैरोटिनॉइड, जेंथोफिल, बहुत सारे एसेसरी पिगमेंट्स नजर आते हैं, and they are important for the trapping the sunlight. Sunlight से ट्रैप करेंगे और thus they they are important for the that transfer the energy from one form to another form with the help of different different uh, ions, carrier ions. बहुत सारे कैरियर आयंस के फॉर्म में होते हैं और फिर उसके बाद उससे हमारे photosynthesis की प्रक्रिया होता है। जैसे शादी ब्याह में आपको पता है कि शादी ब्याह में जैसे बहुत सारे लड़की वालों ने फ्रूट का टोकरा भेज दिया है, तो है ना, तो छोटे छोटे बच्चों को लाइन में खड़ा कर लेते हैं कुछ कुछ दूरी पे के लिए, बेटा वहाँ तक ये पहुँचाते हैं, वहाँ तक ये पहुँचाते हैं, लास्ट में सबको एक एक लड्डू दे दिया जाता है, जाओ बेटा ऐश करो। सोचो हम लड्डू के लिए कितना मेहनत करते थे, एक सिर्फ लड्डू के लिए इतना मेहनत, ठीक है, तुमने भी किया होगा, एक लड्डू के लिए इतना मेहनत, ठीक है। तो ऐसे ही हमारे प्लांट के अंदर कैरियर मॉलिक्यूल्स होते हैं जो एक इलेक्ट्रॉन को दूसरे इलेक्ट्रॉन, दूसरे को तीसरे इलेक्ट्रॉन, ऐसे ऐसे ट्रांसफर करते हुए आगे बढ़ते रहते हैं, है ना, आगे बढ़ते रहते हैं। तो photosynthesis occur particularly in specialised cell which is called mesophyll cell. Mesophyll cell के अंदर photosynthesis की प्रक्रिया हमारी होती रहती है। The mesocell are very important cells for the photosynthesis and they contain the chloroplast. इसके अंदर हमारे क्या होते हैं बेटा, क्लोरोप्लास्ट होते हैं। They have a chloroplast which is actual site of photosynthesis in green plant. Chloroplast के अंदर बहुत सारे आ, बहुत सारे आ, मतलब कि इलेक्ट्रॉन को रिसीव करने के मॉलिक्यूल्स होते हैं। अब क्लोरोप्लास्ट पिगमेंट के बारे में बात करते हैं, क्लोरोप्लास्ट पिगमेंट के बारे में बात करते हैं। So this pigment absorb the light, they pigment absorb the light of a specific wavelength, a specific wavelength, and they have a two type of chloroplast, that is chlorophyll and uh, carotenoid, chlorophyll and carotenoid, chlorophyll and carotenoids, ठीक है, chlorophyll and carotenoids, chlorophyll and carotenoids. अब हम बात करते हैं क्लोरोफिल के बारे में, क्लोरोफिल के बारे में, ठीक है। तो क्लोरोफिल आप बचपन से पढ़ते आ रहे हो कि ये ग्रीन होता है, है ना, ग्रीन कलर का होता है। पौधा, पेड़, मतलब कि जो लीफ होती है ग्रीन होती है क्योंकि उसके अंदर क्लोरोफिल होता है, ठीक है, उसके अंदर क्या होता है बेटा, क्लोरोफिल होता है। तो ये ग्रीन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है। सबसे पहली बात, ये ग्रीन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है। जितने भी ग्रीन आपको नजर आते हैं वो सारे क्लोरोफिल के वजह से ही हो सकते हैं, ठीक है। इनके अंदर दो टाइप के क्लोरोफिल होते हैं, क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी। अब जैसे आप ऐसा समझो कि शादी ब्याह में जो दूल्हा होता है वो मेन किरदार निभाता है क्योंकि उसकी शादी है भाई, बट दूल्हे के साथ साथ दूल्हे के जैसे वेशभूषा में और भी लोग होते हैं, बट वो दूल्हा नहीं कहे जाते हैं, कुछ और अलग अलग रिवाज में अलग अलग चीज़ कहते हैं, है ना। तो भले ही कितना भी तुम दूल्हे जैसा कपड़ा पहन लो बट दूल्हा नहीं कहे जाओगे, राइट। ठीक उसी तरह क्लोरोफिल ए जो होता है वो मेन मेन पिगमेंट होता है, दूल्हा होता है, और उसके साथ साथ और भी मतलब दूल्हे के जैसा वस्त्र धारण किए हुए लोग होते हैं बट उनकी शादी नहीं होती है, ठीक है, सिर्फ दूल्हे की शादी हो सकती है। तो that is called chlorophyll B Carotenoid, xanthophyll, they are accessory pigment, they are supporting to the photosynthesis process, but yes they are, uh, indirectly supporting the photosynthesis process, but directly photosynthesis में भूमिका नहीं अदा करते हैं। अ, दूल्हे के साथ जो दूल्हे के वेशभूषा में है वो शादी को सपोर्ट कर रहे हैं, दूल्हे, दूल्हे को लेके जा रहे हैं स्टेज पे और जो भी चीज़ कर रहे हैं, बट उनकी शादी हो नहीं रही है, समझ रहे हो। तो क्लोरोफिल ए जो होता है, this is the main pigment, uh, which is important for trapping the sunlight. Uh, sunlight जो इलेक्ट्रॉन है वो उसे ट्रैप करेगा, बट क्लोरोफिल बी, uh, जो हो, होता है वो इनडायरेक्टली सपोर्ट करता है, डायरेक्टली सपोर्ट नहीं करता है, डायरेक्टली सपोर्ट नहीं करता है, राइट, डायरेक्टली सपोर्ट नहीं करता है, डायरेक्टली सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है, डायरेक्टली सपोर्ट नहीं करता है, <clears throat> डायरेक्टली सपोर्ट नहीं करता है, ठीक है जी। चलिए, तो क्लोरोफिल ए से शुरुआत करते हैं, क्लोरोफिल ए से शुरुआत करते हैं, क्लोरोफिल ए से शुरुआत करते हैं, जो कि मेन एसेसरी पिगमेंट्स है, है ना, मेन एसेसरी पिगमेंट है। तो this is known as primary photosynthetic pigment, primary photosynthetic pigment and the reaction centre, and the reaction centre. इसे प्राइमरी, अ, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट कहते हैं और रिएक्शन सेंटर कहते हैं। Chlorophyll A contain, chlorophyll A के अंदर क्या होता है बेटा, सी एच थ्री ग्रुप होता है, they have a C H three group, उसके अंदर सी एच थ्री ग्रुप होता है। क्लोरोफिल ए को हम मेजर पिगमेंट कहते हैं, क्यों? क्योंकि ये सनलाइट को ट्रैप करता है, लाइट को ट्रैप करता है और जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है उसे केमिकल एनर्जी में ट्रांसफर करता है। ये सारे नोट्स मैं भेज दूँगा, कमाल के नोट्स हैं। तो chlorophyll A, they are called primary photosynthetic pigment and reaction centre. Chlorophyll A contain C H three group, ये मेजर पिगमेंट है, डायरेक्टली सनलाइट से इलेक्ट्रिकल एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। अब बात आती है क्लोरोफिल बी की, तो क्लोरोफिल बी जो है हमारा एसेसरी पिगमेंट है। कौन सा पिगमेंट है बेटा? एसेसरी पिगमेंट है। तो they are do not directly take part in photochemical process, ये डायरेक्टली टेक पार्ट नहीं करता है, ये सपोर्ट करता है। इसके अंदर सी एच ओ ग्रुप होते हैं, क्लोरोफिल ए के अंदर सी एच थ्री ग्रुप होते हैं। कभी-कभी अंतर पूछा जा सकता है और आपको अंतर पता होना चाहिए। Chlorophyll B absorb specific wavelength of light and transfer energy. जैसे कई दफ़ा ऐसा आपने देखा होगा शादी होती है कि, अ, जैसे शादी होती है हमारे यहाँ अगर बात करें तो जैसे लड़की वाले पैसा देते हैं ना, तो लड़के वाले क्या चालाकी करते हैं कि सारे बच्चों को लाइन में खड़ा कर देते हैं, चिंटू पिंटू मिंटू सिंटू सारे, है ना, कि भाई ये हमारे चाचा का बेटा है, ये हमारे मामा का मामा का बेटा है, नाना का नाना का बेटा है, है ना, सबको खड़ा कर देते हैं और बच्चे खड़े हो जाते हैं। हम भी ऐसे खड़े हो जाते थे ना। तो लड़की वाले पैसे दे देते हैं, जो भी देंगे, है ना, दस बीस रुपये, तीस रुपये, पचास रुपये, और सारे पैसे कलेक्ट करके, सारे पैसे कलेक्ट करके जो है ना लड़के वाले का जो मालिक है उसको हम हैंड ओवर कर देते थे, है ना, भाई आपका पैसा ले लो। तो this is a technique to collecting the more amount of money from the लड़की वाला, है ना।
तो लड़की वालों को भी पता चल जाता है कि ये कलेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो ऐसे ही क्या होता है कि ऐसे एसेसरी पिगमेंट होते हैं, बहुत सारे एसेसरी पिगमेंट होते हैं, बहुत सारे सनलाइट से एलर्जी खींच के और फाइनली क्लोरोफिल ए को दे देते हैं, लो भैया ए तुम संभाल लो। तो ऐसे क्लोरोफिल बी करता है, ऐसे क्लोरोफिल बी करता है, वो क्या करता है कि they absorb, they absorb a specific wavelength of light and transfer energy finally to the chlorophyll A. देख रहे हो, बहुत सारे चिंटू मिंटू पिंटू को इकट्ठा करके पैसा ले लिया, पैसा इकट्ठा किसको दे दिया, दूल्हे के जो मेन किरदार हैं उनको दे दिया, है ना, दूल्हा का जो मेन मालिक है उसको दे दिया। तो ऐसे ही, है ना, <clears throat> ऐसे ही, अ, जो है, अ, सारा चीज़ हो रहा था। जैसे क्लोरोफिल बी भी ऐसे ही करता है, क्लोरोफिल बी एनर्जी को ट्रैप किया और फाइनली क्लोरोफिल ए को दे दिया। इसलिए इसे हम क्या बोलते हैं बेटा, एसेसरी पिगमेंट कहते हैं, ठीक है, एसेसरी पिगमेंट। जैसे महिलाओं में आप देखते रहो ना कि वो लोग शादी के पहले एसेसरीज लेने जाती हैं, लहंगा ले लेंगी, सब चीज़ होगा, फिर एसेसरीज लें, लहंगा से मैच करते हुए सारा सामान आना, वो नहीं भी होगा तो काम चलेगा, बट ना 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 महिला में नहीं, वो तो होना ही चाहिए, एसेसरीज जरूरी है। चलिए तो कैरेटिनॉइड्स के बारे में बात करते हैं। कैरेटिनॉइड्स, कैरेटिनॉइड्स भी एक एसेसरी पिगमेंट्स है, they are supporting the photosynthetic process, but वो डायरेक्टली एनर्जी को ट्रैप करके और काम नहीं करता, वो फाइनली वो हैंड ओवर करता है क्लोरोफिल ए को। तो the pigment other than chlorophyll A and B, they are called involve in photosynthesis and they are called also called accessory pigment. इसी को भी हम एसेसरी पिगमेंट्स ही कहते हैं। अब हम एक्शन पोटेंशियल के बारे में बात करें। एक्शन पोटेंशियल का बेसिक मतलब क्या है कि, अ, जैसे, अ, एक्शन पोटेंशियल जैसे ऐसे समझिए कि आप लड़की वालों के घर गए, है ना, लड़की वालों ने खूब आपकी सेवा की, है ना, बोला आओ शर्मा जी बैठिए, है ना, आराम से सीट उट साफ कर दिया, है ना, शर्मा जी बैठे, पहले पानी दिया, फिर कोल्ड ड्रिंक दिया, फिर गुलाब जामुन, समोसा, लड्डू, मोमोज तक भी दे दिया, खूब तारीफ मतलब सेवा हुई, शर्मा जी बिल्कुल खुश हो गए, वाह इधर लड़की वाले बहुत सही हैं। अब लड़की वाले शर्मा जी के घर पे आएँगे, शर्मा जी का हक बनता है भाई साहब कि वो भी अजय आई भाई बहन जी, मतलब भाई साहब आइए, है ना, वो भी बिल्कुल सेम सेवा करते हैं। कहते हैं ना कि जैसे जैसे आप किसी का सम्मान करोगे वैसे ही सम्मान मिलेगा, है कि नहीं है। तो ठीक उसी प्रकार हमारे क्लोरोफिल और रेट ऑफ photosynthesis पे डिपेंड करता है, राइट। वेवलेंथ, सॉरी वेवलेंथ और photosynthesis पे डिपेंड करता है। अगर आप 200 वेवलेंथ का लाइट, जैसे मान लीजिए ये प्लांट है और इसमें 200 वेवलेंथ का लाइट दोगे तो ये कुछ करेगा नहीं, चुपचाप बैठे रहेगा, ठीक है। 300 दिए तो थोड़ा बहुत इसमें बेचैनी हो गई, 400 दिया photosynthesis किया, तो मतलब जैसे जैसे आप वेवलेंथ को बढ़ाओगे the rate of photosynthesis, the rate of photosynthetic activity will be increases, but beyond a certain limit. अब बहुत जरूरत से ज्यादा ही आदत सरकार कर दोगे तो फिर तो उनको लगेगा कुछ ना कुछ गड़बड़ है भाई साहब।
कुछ ना कुछ दया <laughs> दाल में गड़बड़ है। तो, अ, एक्शन पोटेंशियल और spectrometry is basically what just we find out कि, अ, the wavelength and the rate of photosynthesis, कि कितना वेवलेंथ देंगे कि कितना photosynthesis होगा। And as you know that the 400 to 600 और 700 nanometer is very ideal for the photosynthesis. The maximum photosynthesis is take place between the 400 to the 700, 400 to 600, 400 to 700 nanometer. आपको ये याद रखना चाहिए। तो 400 से 700 के बीच में आपको सबसे ज्यादा photosynthesis देखने को मिलेगा, ठीक है। अब इनमें भी, इनमें भी क्लोरोफिल ए कैसे काम करेगा, बी कैसे काम करेगा, उस पे भी चर्चा करेंगे हम। So they are study by the Engelmann, they are study by the Engelmann, ठीक है, they are study by the Engelmann, ठीक है, they are study by the Engelmann and this is the graphical representation of rate of photosynthesis versus wavelength, है ना, wavelength, uh, wavelength of light कि rate of photosynthesis कैसे हो रहा है और, uh, rate of photosynthesis कैसे हो रहा है और वेवलेंथ कितना है, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा। एक होता है PAR, that is called photosynthetic active radiation. Photosynthetic active radiation plant, वैसे तो बहुत ज्यादा लाइट आता है बट उनमें से बहुत ही कम लाइट प्लांट को चाहिए, ठीक है, बहुत ही कम लाइट। अब तुम्हें इतना ज्यादा आदत सरकार कर दिया जाएगा, ठीक है, आ, कि मतलब तुम मतलब एक थाली में लेके आओ, वहाँ पे मोमोज, समोसा, ब्रेड पकौड़ा, ये वो सब चीज़ दे दो, तो तुम चुनिंदा चीज़ों को खाओगे, यार इतना कौन खाएगा, एक दूँगा तो वो तो खा ही लोगे। तो ऐसे ही रहता है कि बहुत सनलाइट की वेवलेंथ तो बहुत ज़्यादा है बट उसमें से भी नैरो स्पेक्ट्रम प्लांट को चाहिए, and that narrow spectrum is 400 to 700 nanometer, right. अब क्वेश्चन पूछा जाता है कि सबसे ज़्यादा बेस्ट लाइट क्या है photosynthesis का, सबसे ज़्यादा बेस्ट लाइट क्या है photosynthesis का, है ना। तो एक सेकंड कॉल देखते हैं क्या है। हेलो,
सतीश कुमार जी बात कर रहे हैं।
हाँ जी, कौन
सर नमस्कार,
बोले?
मैं प्रदीप शर्मा बात कर रहा था मैक्स लाइफ इंश्योरेंस से।
आ, मुझे दो, दो, दो घंटे बाद फ़ोन कीजिएगा।
ठीक।
चलिए, तो, अ, the best study for the photosynthesis is white light, है ना। वाइट लाइट, वाइट लाइट का मतलब क्या होता है? वाइट लाइट का मतलब ये होता है कि पूरा लाइट जो अभी, अ, जो, अ, अभी जो लाइट है, अभी जो लाइट है, जो, जो मतलब बाहर, अभी तो खैर लाइट ही नहीं है, बाहर जाओगे तो जो लाइट दिखाई देगा that is a white light. This is a combination जहाँ पे सबसे ज़्यादा photosynthesis आपको मिलता है। बट अगर हम बात करें कि बताओ बेटा मोनोक्रोमेटिक लाइट में क्या होगा, मोनोक्रोमेटिक लाइट में क्या होगा? मोनोक्रोमेटिक का मतलब समझते हो?
क्रोमेटिक का मतलब सिंगल टाइप ऑफ लाइट, ठीक है, सिंगल टाइप ऑफ लाइट। तो सबसे ज्यादा इसमें, सबसे ज्यादा photosynthesis आपको ब्लू लाइट में देखने को मिलेगा, फिर रेड लाइट में देखने को मिलेगा, रेड लाइट में देखने को मिलेगा। तो अगर मोनोक्रोमेटिक लाइट अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि इनमें से कौन से लाइट में सबसे ज्यादा photosynthesis होगा, तो answer will be the blue light और उसके बाद रेड लाइट, ठीक है। अब आइए phases of, phases of photosynthesis के बारे में बात करते हैं। And the first phases is called light reaction. First phases is called light reaction, जहां पे लाइट के प्रेजेंस में एटीपी का निर्माण होता है। That's all. Light के प्रेजेंस में एटीपी का निर्माण होता है और इसमें एसिमिलेटरी पावर बनते हैं। जैसे मान लो कि हमारा जो लीवर होता है ना, जैसे तुमने खाना खाया तो एनर्जी को स्टोर करता है in the form of glycogen, कि अगर मान लो कि एक दिन भूखे रह गए तो उस समय हमें हमारी मौत ना हो जाए, हम मर ना जाए, तो इसीलिए हमारा लिवर उसको इकट्ठा करता है। ऐसे प्लांट भी अपने अंदर एनर्जी इकट्ठा करता है एटीपी प्लस एनएडीपीएच2, और इसको कहते हैं हम एसिमिलेटरी पावर, कि जिस दिन सनलाइट ना हो, जिस दिन photosynthesis ना हो और ज़रूरी है वहाँ पे लाइट करने, लाइट करने मतलब कि कर, मतलब कि लाइट को करने के लिए, तो ये बहुत ज़रूरी है। Now the dark reactions, dark reaction के बारे में बात करते हैं। डार्क रिएक्शंस, तो dark reaction is suppress by the light, they are separate by the light, and this is a CO2 reduction और assimilation to form a glucose by using assimilatory power. Assimilatory power को यूज करके ग्लूकोज का बनना इज कॉल्ड डार्क रिएक्शंस। अब हम फोटोसिस्टम फर्स्ट और सेकंड के बारे में बात करेंगे। फोटोसिस्टम फर्स्ट क्या होता है, सेकंड क्या होता है, दोनों में अंतर समझते हैं। तो फोटोसिस्टम फर्स्ट में रिएक्शन सेंटर 700 होता है, आपको याद रखना है। फोटोसिस्टम में रिएक्शन सेंटर 700, P700 होता है। करीब 200 से 400 क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स होते हैं, करीब 200 से 400 क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स होते हैं। 50 कैरोटेनॉइड मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं, 50 कैरोटेनॉइड मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं, 50 कैरोटेनॉइड मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं। तो 200 से 400 क्लोरोफिल, 50 कैरोटेनॉइड मॉलिक्यूल्स। ये लाइट ग्रीन कलर का होता है। साथ के साथ याद करिएगा, बिल्कुल टू द पॉइंट पढ़ रहे हैं, पूरा NCERT है और इसी से सवाल आएगा, ठीक है। तो पीएस फर्स्ट में रिएक्शन सेंटर P700, ए इसके अंदर 200 से 400 क्लोरोफिल, 50 कैरोटेनॉइड, लाइट ग्रीन का होता है और इसमें पानी टूटता नहीं है। The water is not split into, वैसे तो वाटर कैसे स्प्लिट होता है, the water is split into the two H plus plus half O two, ये नहीं होता है इसके अंदर, ये नहीं होता है ये, यानी इस पीएस फर्स्ट में पीएस फर्स्ट में आपको पानी टूटेगा नहीं, मतलब ऑक्सीजन लिबरेट नहीं होगा। इसका जो प्राइमरी एक्सेप्टर है बेटा, ध्यान रखिएगा, इसका जो प्राइमरी एक्सेप्टर है, इससे क्वेश्चन पूछा जाता है, the primary acceptor of electron is FeS, बहुत इंपॉर्टेंट है। This is called FeS, iron sulphur compound, iron sulphur compound. The primary acceptor of electron is iron sulphur compound. और पीएस फर्स्ट जो होता है वो साइक्लिक नॉन साइक्लिक दोनों प्रोसेस में जाता है। So they are involve in the cyclic and non cyclic photosystem. Cyclic और नॉन साइक्लिक फोटोसिस्टम में ये रहता है। पीएस सेकेंड के बारे में बात करें, अगर पीएस सेकेंड के बारे में बात करें तो PS second is consist of reaction centre P six eighty, उसमें सेवन हंड्रेड था। अब हम मैच करेंगे बेटा, आपको आंसर देना है कमेंट के अंदर। अब हम पीएस सेकंड के बारे में बात कर रहे हैं तो पीएस फर्स्ट से हम कंपेयर करते चलेंगे, ठीक है। तो पीएस सेकंड में पी सिक्स एटी होता है तो उसमें कितना होता था, सेवन हंड्रेड होता था। उसमें भी दो सौ, दो सौ से चार सौ क्लोरोफिल, पचास कैरोटेनॉइड मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है, इसमें भी यही है। अच्छा, ये डार्क ग्रीन कलर का होता है, कमेंट करके बताइएगा पीएस फर्स्ट कौन सा कलर का होता है बेटा? यस प्लीज सारे लोग बताएंगे। तानिया, किरण, प्रतिमा, पिंकी, निशा, बताओ बेटा। This is light green colour, very good. वहां पे फोटोलिसिस ऑफ वाटर नहीं हो रहा था, यहां पे फोटोलिसिस ऑफ वाटर होगा। फोटोलिसिस ऑफ वाटर होगा तो the water is split into the two H plus plus half O two and this oxygen is liberated, ठीक है, ऑक्सीजन इज लिबरेटेड। यहां पे प्राइमरी रिसेप्टर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या है, फियोफाइटिन है। बताइए कमेंट करके कि वहां पे क्या था, वहां पे क्या था, आयरन सल्फर कंपाउंड। यहां पे फियोफाइटिन, पीएस फर्स्ट में iron sulphur compound, right. It is associated only for the non photosynthetic cycle, non photosynthetic cycle के लिए एसोसिएटेड है, ठीक है। They are associated with the non photosynthetic cycle, और वो साइक्लिक और नॉन साइक्लिक दोनों में ही पार्टिसिपेट करता है। ये अंतर है, अंतर तो आप खुद से कर सकते हैं। आइए अंतर हम लिख के कर लेते हैं, आइए हम अंतर लिख के कर लेते हैं। तो पीएस फर्स्ट में आप बताइएगा मुझे सारे लोग, पीएस फर्स्ट और पीएस सेकंड बताओ। पीएस फर्स्ट में पी सेवन हंड्रेड रिएक्शन सेंटर होगा, होगा कि नहीं होगा? होगा ना। और यहां पे पी, यहां पे होता है पी सिक्स एटी, हो गया, समझ में आ गया। और बताओ अंतर बताओ, और अंतर बताइए। इसमें, इसमें क्या होगा कि there is a no photolysis of, photolysis of water, no photolysis of water. यहां पे क्या होगा बेटा, फोटोलिसिस ऑफ वाटर, पानी का टूट, टूटेगा, पानी टूटेगा। पानी जब टूटेगा तो क्या होगा, पानी जब टूटेगा तो ऑक्सीजन लिबरेट होगा, नो ऑक्सीजन इवॉल्व, ठीक है, यहाँ पे ऑक्सीजन लिबरेट होगा, ऑक्सीजन लिबरेट होगा, होगा कि नहीं होगा। फिर दूसरा कि ये लाइट ग्रीन कलर का होता है, लाइट ग्रीन कलर का होता है, लाइट ग्रीन कलर का होता है, और यहाँ पे कौन सा डार्क ग्रीन कलर का होता है, डार्क ग्रीन कलर का होता है, ठीक है। अच्छा, ये दोनों साइक्लिक और नॉन साइक्लिक, साइक्लिक दोनों प्रक्रिया में जाएँगे, दोनों प्रक्रिया में जाएँगे, तो they, they, uh, take place in cyclic, cyclic and non cyclic. हम आगे करेंगे साइक्लिक और नॉन साइक्लिक, और ये सिर्फ साइक्लिक में ही होगा। इसे लिखा है क्या, cyclic non cyclic, P S सिर्फ नॉन साइक्लिक, नॉन साइक्लिक, ये नॉन साइक्लिक होगा, ये साइक्लिक नॉन साइक्लिक दोनों में होगा, ठीक है। तो ये अंतर है, ये अंतर आपको याद रखना है, ये आसान है, ठीक है। क्वेश्चन, क्वेश्चन तो आठ बजे हम करते ही हैं, कहाँ पे टेली, अ, कहाँ पे करते हैं, अनअकैडमी पे करते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट। अब हम क-, बात करते हैं फोटो फॉस्फोराइलेशन। देखिए नाम से ही पता चल रहा है कि फोटो फॉस्फोराइलेशन का मतलब क्या है। फॉस्फोराइलेशन का मतलब होता है कि एडीपी से एटीपी बनना, ठीक है, एडीपी से एटीपी बनना, और फोटो का मतलब होता है लाइट। तो लाइट के प्रेजेंस में, लाइट के प्रेजेंस में जब एडीपी से एटीपी बनेगा उसको हम बोलते हैं photo phosphorylation, photo phosphorylation. So the process of formation of A T, A T, uh, ATP from ADP, the process of formation of ATP from ADP, presence of light is called photophosphorylation. दो इसके पार्ट होते हैं, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। साइक्लिक का मतलब होता है कि जहाँ से इलेक्ट्रॉन निकला है वहीं पे इलेक्ट्रॉन फिर से दोबारा आ जाए, दैट इज कॉल्ड साइक्लिक, ठीक है। और नॉन साइक्लिक का मतलब क्या है कि जहाँ से इलेक्ट्रॉन निकला है वहाँ पे दोबारा ना आए, तो जहाँ से निकला है वो जिगजैग मूवमेंट करे, इसलिए इसे जेड स्कीम भी बोलते हैं, इसलिए इसे जेड स्कीम भी बोलते हैं, ठीक है। बहुत ही सिंप्लीफाइड डायग्राम है, इसे आप देखिएगा जरा और रिलेट करिएगा। तो सबसे पहले सूरज की किरणें, सूरज की किरणें आती है और प्लांट के मेसोफिल सेल पे पड़ती है। कौन से सेल पे पड़ती है बेटा? मेसोफिल सेल पे पड़ती है। इसके अंदर पी एस सेवन हंड्रेड होता है, पी एस सेवन हंड्रेड होता है। This is called a reaction centre, इसे हम रिएक्शन सेंटर कहते हैं। P S first is reaction centre. और इसको सबसे पहले, सबसे पहले आयरन एंड सल्फर कंपाउंड इसे, अ, अ, पकड़ लेते हैं। This is a first carrier molecules, iron and sulphur compound ने इस इलेक्ट्रॉन को पकड़ लिया। पकड़ने के बाद इस इलेक्ट्रॉन को आगे हैंडओवर किया, याद आ रहा है शादी वाला इवेंट, आगे हैंडओवर किया and this is called ferredoxin, this is a carrier molecules. Ferredoxin को इसने दे दिया और फेरोडॉक्सिन ने फिर आगे किसको दे दिया बेटा?
साइटोक्रोम बी एन एफ को कन्वर्ट कर दिया, बी एन एफ के अंदर भेज दिया, साइटोक्रोम बी एन एफ के अंदर भेज दिया, ठीक है। तो जैसे ही फेरोडॉक्सिन से साइटोक्रोम बी एन एफ आया तो there is a conversion of ADP into ATP, और इसको याद रखिएगा, ठीक है। एडीपी से एटीपी में कन्वर्ट हो गया, अगेन ए प्लास्टोसाइनिन में भेज दिया, प्लास्टोसाइनिन में भेज दिया, और फिर से इलेक्ट्रॉन प्लास्टोसाइनिन से फिर से वो कैरी मेसोफिल सेल में चला गया। तो साइक्लिक फ्लो हो रहा है। तो इसमें याद करने वाला चीज़ क्या है, इसमें याद करने वाला चीज़ ये है कि एटीपी, एक एटीपी बन रहा है, सिर्फ एक एटीपी बन रहा है, ठीक है, एक एटीपी बन रहा है। प्राइमरी एक्सेप्टर जो है इलेक्ट्रॉन का वो क्या है, एफ ई एस है, आयरन सल्फर कंपाउंड है। ये याद करने वाला चीज़ है, है ना। तो यहाँ पे यही लिखा है कि there is a synthesis of, there is synthesis of ATP from ADP, ठीक है, ये लिख-, ये, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। Primary acceptor of electron is iron sulphur compound, that's all, and there is a cyclic flow of electron, जहां से निकला है वहीं से फिर से रिटर्न बैक आ गया, ठीक है। तो ATP synthesis take place inside, ATP synthesis take place inside कहां पे, mitochondria and chloroplast, mitochondria and chloroplast, and there is a cyclic flow of electron in a non cyclic photophosphorylation. It occur in a stroma laminae, stroma laminae के अंदर ये देखा जाता है, and there is only ATP molecules are synthesized during the cyclic photophosphorylation. सिर्फ और सिर्फ एटीपी मॉलिक्यूल्स ही बनते हैं साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन के माध्यम से, सिर्फ और सिर्फ एटीपी बनेगा, ठीक है। उसमें, उसमें जो है, उसमें आपको अलग-अलग चीज़ बनता है, उसमें अलग-अलग चीज़ बनता है, किसमें, आ, किसमें, नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में अलग-अलग चीज़ें बनती हैं, ठीक है, अलग-अलग चीज़ें बनती हैं। अब नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन के बारे में बात करते हैं तो, अ, नॉन साइक्लिक फॉस्फोराइलेशन के बारे में बात करते हैं तो सबसे पहले सन आ गया, ठीक है, सन से इलेक्ट्रॉन आया, इलेक्ट्रॉन सबसे पहले पी एस फर्स्ट मॉलिक्यूल्स में आया, पी एस सेकेंड मॉलिक्यूल्स में आया, और सी सेकेंड में आपको पता है कि P six eighty, P six eighty आपके अंदर, मतलब कि इसके अंदर मिलता है, और इसमें इलेक्ट्रो मतलब कि वाटर, अ, टूटता है, the water is translocate that split into the two H plus plus half O two, and there is a conversion of pheophytin. मतलब सबसे पहले primary acceptor of electron is pheophytin, वहां पे क्या था, एफ ई एस था। अब दोनों को कंपेयर करते चलिए, photo cyclic photophosphorylation, non cyclic photophosphorylation. तो साइक्लिक वाले में primary acceptor of electron is F E S, और यहाँ पे क्या है, फियोफाइटिन। वहां पे 700 था, यहाँ पे 680 था। वहां पे पानी टूटता नहीं था, यहाँ पे पानी टूट रहा है। The water is Split into the 2H plus plus half O2, and this pheophytin again transfer the electron into the quinone, quinone के अंदर भेजता है, फिर क्विनोन से प्लास्टोसाइनिन के पास जाता है और this plastocyanin is again return into the mesophyll cell और वहां पे उसे कैरियर मॉलिक्यूल्स मिलता है P700। फिर से यहाँ पे FeS कॉम्प्लेक्स आ गया, फेरोडॉक्सिन मॉलिक्यूल्स आ गए, NADPH, ये सारे कैरियर मॉलिक्यूल्स बन रहे हैं और the electron is never return back into the original position and therefore they are called non-cyclic photophosphorylation. The whole scheme of transfer of electron starting from the PS second, PS second uphill to the acceptor, down to the electron transport chain PS first, and this is excitable to the electron. This is reduce the NAD, मतलब वही सारा चीज़ है। अब साइक्लिक और नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में अंतर समझते हैं, ठीक है। साइक्लिक और नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में अंतर समझते हैं। तो प्राइमरी इलेक्ट्रॉन इज FeS और यहाँ पे primary electron is pheophytin, pheophytin. Photolysis of water not take place, है ना, और यहाँ पे फोटोलिसिस ऑफ वाटर होगा, होगा ना, अभी अभी तो साइकिल देखा है हमने। यहाँ पे ऑक्सीजन इवॉल्व नहीं होगा क्योंकि पानी टूट नहीं रहा है, है ना, पानी टूट नहीं रहा है तो ऑक्सीजन कैसे होगा। और यहाँ पे ऑक्सीजन इवॉल्व हो रहा है क्योंकि पानी टूट रहा है। यहाँ पे साइक्लिक मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन हो रहा है, जहां से इलेक्ट्रॉन निकला है वहीं पर रिटर्न बैक हो रहा है। और यहाँ पे जिगजैग मूवमेंट हो रहा है, इसलिए इसे जेड स्कीम भी बोलते हैं। क्वेश्चन हम 8 बजे अनअकैडमी के ऊपर प्रैक्टिस करेंगे। Splitting of water, the water is always split into the two H plus plus half O two. और ये जो, ये जो हमारा प्रोटॉन है ना बेटा, प्रोटॉन है, ये जो प्रोटॉन है, this proton is important, this proton is important to activate, किसको एक्टिवेट करता है बताओ? They activate ATP synthetase, ATP synthetase. तो ये प्रोटॉन जो है एटीपी सिंथेटेज को एक्टिवेट करेगा और जैसे ही एटीपी सिंथेटेज को एक्टिवेट करेगा, so the ATP synthetase is important to conversion of ADP into the ATP, right? And this is called chemosynthetic hypothesis. So now we are looking for what that is called mechanism of photosynthesis, light reaction, dark reaction. तो ये करना है हमें, अब कीमोसिंथेटिक हाइपोथेसिस के बारे में पढ़ना है। The chemosynthetic hypothesis is basically the formation of the formation of, uh, formation of, uh, assimilatory power. Assimilatory power का मतलब आपको पता ही चला गया, एसिमिलेटरी पावर का मतलब होता है ATP plus NADPH2, NADPH2, right.
ATP synthesize in chloroplast, ATP जो है क्लोरोप्लास्ट के अंदर सिंथेसाइज होगा, है ना। They are synthesize in chloroplast, they are synthesize in chloroplast. एक क्लोरोप्लास्ट के अंदर सिंथेसाइज हो रहा है, ठीक है, एक क्लोरोप्लास्ट के अंदर सिंथेसाइज हो रहा है। Chemo osmotic hypothesis has been put forward to explain the mechanism. Mechanism है ये देखिए, तो ये जो प्रोटोन है, this is a proton actually, this proton is come and contact with the thylakoid membrane. ये सारे कैरियर मॉलिक्यूल्स होते हैं, cytochrome B F, photosystem first second, ये सारे थैलेकॉइड मेम्ब्रेन के ऊपर लगे होते हैं, उसको एक्टिवेट करेगा and lot of proton are accumulate inside the lumen of the thylakoid. ये ल्यूमेन ऑफ थैलेकॉइड है, this one is a lumen of thylakoid membrane, this is the lumen of thylakoid membrane. ये ल्यूमेन है, थैलेकॉइड मेम्ब्रेन का ल्यूमेन है। This is the lumen of thylakoid membrane, this is the lumen of thylakoid membrane. And the ADP, इससे क्या होगा कि H प्लस आयन, अभी अभी मैंने बताया था कि जो H प्लस आयन है वो ATP सिंथेटेज को एक्टिवेट करेगा and there is conversion of, there is a conversion of ADP to ATP, right. This is the photosynthetic activate. ये नोट्स मैं भेजूंगा आपको टेलीग्राम के ऊपर, एक बार रीड कर लीजिएगा, वही सारा प्रोसेस है जो मैंने अभी बताया है। Now we are talking about the most important cycle which is called C three cycle, C O two formation cycle और कैल्विन साइकिल। तो ये ब्लैकमैन ने तो सबसे पहले नहीं दिया था, है ना, ये गलत है। तो they consist of, they consist of the three process, the carboxylation, reduction, regeneration. तो देखिए ये साइकिल है। uh, सबसे पहले सी ओ टू एटमॉस्फेयर में है, उसको रुबिस्को ने uh, खींचा, रुबिस्को ने खींच लिया, है ना, रुबिस्को ने खींचा और इससे three molecules of PGA convert हुआ, थ्री मॉलिक्यूल्स ऑफ पीजीए आया। This three molecules of PGA is converted into the one three di PGA aldehyde, di PGA aldehyde में कन्वर्ट हुआ and one three di PGA aldehyde is converted into the PGA aldehyde, PG aldehyde मतलब पीजी अल्डिहाइड में कन्वर्ट हुआ, है ना। ये कन्वर्जन चल रहा है बेटा, this is all the conversion which is happening inside the, the membrane, right. And triose phosphate इससे बना, there is a triose phosphate, ये ट्रायोज फॉस्फेट है। फिर ट्रायोज फॉस्फेट का रीजनरेशन हुआ and they converted into the R U D P और आर यू बी पी। तो ये सारे एब्रीविएशन लिखे हुए हैं। पीजीए का मतलब होता है फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, पीजीए का मतलब होता है क्या, है ना, वो देख लीजिएगा। और इसी का आ, वो वर्णन है, तो वर्णन आप एक बार रीड कर लीजिएगा। रीजनरेशन आर यू बी पी वगैरह होता है। क्या चीज़ें इन होती है, क्या चीज़ें आउट होती है। तो छः मॉलिक्यूल्स, छः मॉलिक्यूल्स ऑफ सी ओ टू अंदर आता है और उससे करीब एक मॉलिक्यूल्स ऑफ ग्लूकोज बनता है। यानी इसको करने के लिए छः बार ऐसे टर्न लेना पड़ेगा, सिक्स टर्न आर रिक्वायर्ड। ये क्वेश्चन आता है।
अठारह एटीपी, अठारह एटीपी और करीब अठारह N A D P H, D P H आता है और करीब बारह N A D P H, बारह N A D P out हो जाता है, तो इसको याद रखिएगा। तो in Calvin cycle, in Calvin cycle C O two acceptor is, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, C O two acceptor is R U B P और आर यू डी पी, बाई और डाई एक ही है। Calvin cycle take place only one carbon, so that the six turn is required for the Calvin cycle to generate a six carbon. एक टर्न में एक कार्बन, तो छह टर्न में छह कार्बन, तभी तो हेक्सोज मॉलिक्यूल्स बनेगा, तभी तो ग्लूकोज बनेगा। ठीक है, रिलेट कर पा रहे हैं आप सब। तो formation of one mole of glucose hexose sugar 18 ATP और 12 NADPH2 बनते हैं। क्वेश्चन हम 8 बजे डिस्कस करेंगे। C four cycle, C four cycle के बारे में बात करते हैं। C four is called Hatch and Slack cycle. They occur in tropical plant. ये क्वेश्चन आता है ट्रॉपिकल प्लांट में, मेनली ट्रॉपिकल प्लांट में होता है, कोई कोई सब ट्रॉपिकल प्लांट में भी आपको देखने को मिलेंगे। और याद करने का तरीका क्या है बेटा, S M S, S M S, ठीक है। तो एस एम एस का मतलब होता है sugar cane, sugar cane, sugar cane, ठीक है, मेज और सॉर्गम। NEET में आया हुआ क्वेश्चन है। तो primary acceptor of electron, primary acceptor of electron क्या है बेटा? Primary acceptor of electron is PEP, आया हुआ क्वेश्चन है। Primary acceptor of electron is PEP, phosphoenol pyruvate, phosphoenol pyruvate primary acceptor है। सी थ्री का क्या था? हाँ हाँ कमेंट करके बताइए। सी थ्री का था, क्या था? आर यू बी पी या R U D P. Primary, primary first stable compound is malic acid, malic acid, एक second, O A A, it's not a malic acid, it's the O A A, ठीक है, गड़बड़ था यहाँ पे। अच्छा, ये दो सेल में होता है, दो सेल में देखा जाता है, मेसोफिल सेल में देखा जाता है और बंडल शीट सेल में देखा जाता है। और एक खासकर उन पौधों में देखा जाता है जिनके अंदर क्रेन्स एनाटमी होते हैं। This is a type of arrangement of leaf, right. हाँ देखिए, ऊपर वाला जो सेल है, ऊपर वाला जो सेल है वो मेसोफिल सेल है और नीचे वाला जो सेल है आपको बंडल शीट सेल है। तो सबसे पहले primary fixation of atmospheric CO2 they are take place in, ये क्वेश्चन आता है, they are take place in, they are take place in mesophyll cell, they are take place in mesophyll cell. सबसे पहले एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड है, सबसे पहले वो मेसोफिल सेल एक्सेप्ट करेगा और वहां पे प्राइमरी एक्सेप्टर कौन है? पीपी है। The primary acceptor is called PEP, primary acceptor PEP है। This PEP convert into the OAA and, uh, OAA and finally malic acid. The malic acid is formed inside the mesophyll cell. एक प्लाज्मो प्लाज्मा मेम्ब्रेन से वो क्रॉस होके बंडल शीट सेल में जाता है। The malic acid enter into the malic acid enter into the bundle sheath cell और वो सी थ्री साइकिल करा सकता है और उसे ग्लूकोज बना सकता है। या दूसरा विकल्प ये होता है कि छः फॉस्फेट पायरुवेट डाइकाइनेज और ये ट्रांसपोर्ट होके फिर से ऊपर चले जाते हैं, है ना। तो ये सारे उसी का वर्णन है, एक बार देख पढ़ लीजिएगा, ठीक है। Characteristics of C four plant से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो it can tolerate high light and high temperature, है ना, क्योंकि इसके अंदर एंजाइम होता है पीपी कार्बोक्सिलेज और डाइकाइनेजेस, ठीक है। ये एक्टिव रहते हैं हाई टेम्परेचर पे, हाई टेम्परेचर पर सबसे ज़्यादा एक्टिवेट रहते हैं, ठीक है। They can perform photosynthesis even the stomata close, बंद रहने के बाद भी स्टोमेटा मतलब ये बंद रहने के बाद भी इनमें फोटोसिंथेसिस हो सकता है, ठीक है। और ये इनके अंदर अबंडेंट ऑर्गेनिक एसिड प्रेजेंट होते हैं, प्रेजेंस ऑफ दिस प्लांट, इसलिए सैलिनिटी को टॉलरेट कर सकते हैं, ठीक है, सैलिनिटी को टॉलरेट कर सकते हैं। अब फोटो रेस्पिरेशन के बारे में बात करते हैं। फोटो रेस्पिरेशन बेसिकली एक वेस्टफुल प्रोसेस है जिसमें ऑक्सीजन यूज किया जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ा जाता है, है ना। और कहाँ कहाँ होता है ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि फोटो रेस्पिरेशन कहाँ होता है। तो photo respiration occur in chloroplast, peroxisomes, mitochondria. This is a wasteful process basically, है ना। This is a wasteful process. Rubisco आपको पता है, rubisco is the most abundant enzyme in the world, पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा ये होता है, ठीक है। तो ऑलमोस्ट हमें चैप्टर को ख़त्म कर दिया है। Factor affecting the photosynthesis. अब photo factor affecting the photosynthesis कि बाहर वाला फैक्टर और अंदर वाला फैक्टर। बाहर वाले फैक्टर को हम कहते हैं एक्सटर्नल फैक्टर, अंदर वाले को इंटरनल फैक्टर कहते हैं। अब इंटरनल फैक्टर क्या होता है कि लीफ का साइज कैसा है, लीफ ग्रीन है या नहीं है, स्टोमेटा कितने हैं, और बाहर वाला फैक्टर की लाइट है या नहीं है, है ना। तो photosynthesis basically determined by the internal factor, plant का फैक्टर, और एक्सटर्नल फैक्टर बाहर का फैक्टर। प्लांट के फैक्टर में क्या क्या चीजें इंक्लूडेड हैं भाई साहब? प्लांट के फैक्टर में they include the number, size, age, orientation of leaf, mesophyll cell, mesophyll cell, chloroplast, internal oxygen, CO2 concentration, chlorophyll. ये इंटरनल प्लांट का खुद का फैक्टर है। बाहर का फैक्टर क्या हो सकता है कि सनलाइट है या नहीं है, टेम्परेचर है या नहीं है, CO2 का कंसंट्रेशन कैसा है, पानी का कंसंट्रेशन कैसा है, इन सब पे डिपेंड करता है। लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर का मतलब ये होता है कि कोई भी अगर केमिकल रिएक्शन है, चाहे वो आप केमिस्ट्री में क्यों ना पढ़ रहे हैं, कोई भी केमिकल रिएक्शंस है तो केमिकल रिएक्शंस के प्रोडक्ट उस पर डिपेंड करते हैं जिसका अमाउंट बहुत कम हो, लिमिटेड हो, है ना, लिमिटिंग फैक्टर। अब जैसे मान लीजिए कि शादी है और माला, जयमाला लाना ही भूल गए तो अच्छा लगेगा शादी भाई साहब, है ना। तो जयमाला is a limiting factor of शादी। ऐसे ही <laughs> मतलब ऐसे ही Photosynthesis कुछ लिमिटिंग फैक्टर होते हैं, ठीक है, जिसके बिना photosynthesis की संभावना की नहीं जा सकती है। तो it is a chemical process affected by more than one factor. The rate will be determined by the factor which is nearest to the minimum value, nearest to the minimum value, बहुत छोटे चीज पे। जैसे यहाँ पे एग्जांपल से बताया गया है कि despite the presence of green leaf, optimum light, बाराती आ गए, दुल्हन भी आ गई, दूल्हा भी आ गए, सब लोग आए, पंडित जी भी आ गए, CO2 condition, plant में not be photosynthesis if the temperature is very low. और टेम्परेचर नहीं है तो प्लांट photosynthesis नहीं हो सकता है। अगर जयमाला नहीं है तो जयमाला कैसे हो गई, भले ये स्टेज है, सब चीज़ है, फिर भी नहीं हो पाएगा। लाइट के बारे में बात करें, अगर लाइट के बारे में बात करें तो the light quality, light intensity, duration of exposure of light is very important, है ना। शुरुआती दौर में अगर आप लाइट के मतलब कंसंट्रेशन को बढ़ाएंगे तो photosynthesis होगा और फिर वो धीरे धीरे सैचुरेट होकर कम हो जाएगा, जल जाएगा ना ज़्यादा लाइट में। कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड हमेशा लिमिटिंग फैक्टर होता है photosynthesis के लिए, क्योंकि वो एटमॉस्फेयर में ही कम होता है, ठीक है। तो जनरली आप कंसंट्रेशन को बढ़ाएंगे तो रेट ऑफ photosynthesis बढ़ेगा, बट बहुत ज़्यादा बढ़ाएंगे तो स्टोमेटा बंद हो जाएगा, photosynthesis नहीं हो पाएगा, ठीक है। So when the CO2 concentration increase up to 0.5 then the rate of photosynthesis increases in C3 plant, but when the CO2 concentration beyond the 1% the rate of photosynthesis decreases due to the closure of stomata, stomata close हो जाएगा, and this is very important line, right. Temperature, optimum temperature आपको याद होना चाहिए कि optimum temperature for the C3 plant कितना होना चाहिए भाई साहब, 10 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड। और optimum temperature for the C4 plant, C4 plant 30 से 45 degree centigrade, that's all. Minimum temperature कितना चाहिए जिससे photosynthesis हो जाए, 0 से 5 डिग्री, 0 से 5 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। वाटर, वाटर का तो पता ही है, water is very important, water के बिना तो है नहीं, ठीक है। तो हमने इस चैप्टर को बड़े ही आसानी से, बड़े ही आसानी से ख़त्म कर लिया है, ठीक है। इसका नोट्स अभी मैं डाल देता हूँ, इसका नोट्स अभी मैं डाल देता हूँ और इसका नोट्स अभी मैं टेलीग्राम के ऊपर शेयर कर देता हूँ ताकि आप सब पढ़ लें। और ये टाइम कैसा लग रहा है आप सबको प्लीज़ कमेंट करके बताइए, because you are the regular student. ये जो 50 मेरे बच्चे हैं वो मेरे ओरिजिनल बच्चे हैं जो रेगुलर किसी भी समय आ सकते हैं। तो आप मुझे बताइए कि ये टाइम 11:30 कैसे आपको सूट कर रहा है, यस और नो, ठीक है। नहीं तो अब हम जनवरी से One Shot Series कर रहे करेंगे, ठीक है, कोई क्रैश कोर्स प्लान आउट करेंगे और उसमें पूरा का पूरा इसी टाइम पे क्लास लेने की आ, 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 मतलब कि आ, सोच रहा हूँ मैं, क्योंकि मेरे लिए बड़ा फेवरेबल है 11:30 टू 12:30, है ना, मुझे बहुत सारा समय भी मिल जाएगा इसमें। यस, प्लीज़ कमेंट करके बताइए बेटा, क्योंकि आपका मत बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका सहमति बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यस, ठीक है, मस्त है टाइम, ग्रेट। अगर आपने अलाउ कर दिया तो बेटा ये यही टाइम होगा, ठीक है, यही टाइम होगा। अगर आपने अलाउ कर दिया तो अब यही टाइम होगा, ठीक है, आपने अलाउ कर दिया तो यही टाइम होगा। Great great great, thank you, यही टाइम होगा। अच्छा, एक मैं आप सबसे वो चीज़ बताने वाला था कि बहुत सारे बच्चों के मैसेज आ रहे हैं, सर ऐसा लग रहा है कि अब मेरे से NEET क्रैक नहीं हो पाएगा, ठीक है। आपके भी मन में सवाल आ रहे होंगे कि अब ऐसा लग रहा है कि मेरे से अब NEET क्रैक नहीं हो पाएगा, क्योंकि फिजिक्स मेरा बहुत ही कमज़ोर है, केमिस्ट्री भी ठीक ठाक है, बायो ठीक ठाक है, आ, मेरी तैयारी इतनी अच्छी नहीं है कि मुझे खुद से अंदर से विश्वास नहीं आ रहा है कि मैं NEET को क्रैक कर पाऊंगा। अब तो मैं फिर से मैं ड्रॉप लूँगा और फिर से ड्रॉप मेरे घर वाले लेने नहीं देंगे, फिर से ड्रॉप मेरे लिए भी अच्छा नहीं होगा, चाहे वो पार्शियल ड्रॉप लूँ या फुली ड्रॉप लूँ, मेरे लिए सही नहीं होगा। तो क्या अभी से पढ़ के मैं NEET क्रैक कर सकता हूँ? अभी से मुझे एक ऐसा गाइड गाइडेंस मिल जाए जिससे मैं उसको गाइडेंस को फॉलो करके एक सेफ स्कोर तक एटलीस्ट 630, 640, 650 तक स्कोर करूं। मेरा अभी मेरा स्कोर अभी 300-400 के आसपास है और मुझे 650 के आसपास जाना चाहिए। तो क्या ये अभी पॉसिबल है? Answer is yes, always yes. क्योंकि जब जागो तभी सवेरा, बट सही समय पे जागोगे तो सवेरे का इंतज़ार अच्छा होगा और सवेरा आपका ही होगा, बट लेट जागोगे तो कभी ना कभी सवेरा निकल जाएगा। बट मेरा आंसर है कि अभी आपके पास समय है और अगर आपने उस समय को अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर लिया तो आप निश्चित ही अच्छा करेंगे, बहुत अच्छा करेंगे, निश्चित ही अच्छा करेंगे। अब समय को यूटिलाइज कैसे कर सकते हैं? समय को यूटिलाइज ऐसा नहीं कि आप सोने की अवधि को कम करते हैं। समय का यूटिलाइज का मतलब ये नहीं है कि आप अपने हेल्थ के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करें, बिल्कुल नहीं, क्योंकि अगर आप हेल्दी नहीं रहेंगे तो आप अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाएंगे, आपका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहेगा, डे बाय डे आपका परफॉर्मेंस लूज होता जाएगा और आप उसी स्कोर पे टंगे रह जाएंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपको समय का उपयोग करना। मैं पिछले 10 साल से पढ़ा रहा हूँ, अनअकैडमी पे पढ़ाते पढ़ाते मुझे 4 साल हो गए हैं और बहुत सारे बच्चों को मैंने सेलेक्ट कराया है और मैंने देखा है कि बच्चे मेहनत बहुत ज़्यादा करते हैं बट उस, उस स्कोर तक नहीं पहुंच पाते हैं। आपको बिलीव नहीं होगा कि मैं जो बच्चे सेलेक्ट होते हैं उनका इंटरव्यू तो लेता ही लेता हूं, जो बच्चे सेलेक्ट नहीं होते उनसे सबसे ज़्यादा मैं बात करता हूं ताकि मैं जान सकूं कि उनके अंदर क्या ऐसी दिक्कत आ गई जिससे वो सेलेक्ट नहीं हो पाए। हमें हमेशा फेलियर से सीखना चाहिए। मतलब अगर आपको जानना है कि हम सक्सेस कैसे हों तो सबसे पहले ये आपको जानना पड़ेगा कि सक्सेस के लिए बाधा क्या है, रुकावट क्या है।
सबसे पहले आपको उस असफल इंसान से पूछना पड़ेगा कि यार तुमने क्या ऐसे चीज़ किया जिससे तुम साढ़े छः सौ तक भी स्कोर नहीं कर पाए। वो इंसान आपको बताएगा कि हमने ये चीज़ मिस्टेक किया है, अगर आप इसे नहीं करोगे तो आप हंड्रेड वन परसेंट छः सौ पचास एटलीस्ट सरकारी कोई गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज तो आपको मिल ही जाएगा। इन तमाम पूरे दस साल के जर्नी को आपको महज कुछ मिनटों में बताऊंगा और आप अगर इसको इस्तेमाल करेंगे तो मेरा दावा है कि आप अभी से भी अगर लग जाएं, जोश जुनून में आ जाएं, तो आप NEET को क्रैक कर सकते हैं, हंड्रेड वन परसेंट क्रैक कर सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। क्योंकि बायो बहुत आसान है, केमिस्ट्री आसान है और फिजिक्स को स्मार्ट तरीके से करके करा जा सकता है। तो सबसे पहले बायो में हमें टारगेट बनाना है कि एटलीस्ट तीन सौ बीस तक पहुंच जाए। और आप बिलीव नहीं करेंगे, आप मेरे पुराने स्टूडेंट से पूछिएगा कि वो फ्री क्लास में आके तीन सौ बीस आराम से स्कोर करते हैं, क्योंकि द क्वालिटी आई डिलीवर, मैंने पूरे अपने दस साल के जर्नी में एक ही चीज़ सीखा है। भले मेरे क्लास में बहुत कम बच्चे आते हैं, वैसे तो बहुत पहले आए आया करते थे, अब कम आते हैं, कोई बात नहीं, ये फेज़ है, चलता रहता है। बट मैंने पिछले दस साल में यही सीखा है कि अगर पढ़ाना है तो क्वालिटी वाला कंटेंट पढ़ाना है, नहीं तो नहीं पढ़ाना है, हाथ ही नहीं लगाना है। मैंने उस क्वालिटी कंटेंट को दिया है और बच्चे फ्री में आके, आप बिलीव नहीं करेंगे, सुबह नौ बजे शाम को आठ बजे अनअकैडमी के फ्री क्लास में आके तीन सौ बीस स्कोर कर चुके हैं। तो अगर आप इस मतलब अभी से आना शुरू कर देंगे और फ्री है, आपको एक भी पैसा देने की जरूरत नहीं है, तो आपके मार्क्स इंप्रूव हो जाएंगे। क्योंकि मैं एक बेहतरीन क्वेश्चन प्रैक्टिस कराता हूँ सुबह नौ बजे शाम को आठ बजे, आप आइए क्लास में, फ्री ऑफ कॉस्ट है, अच्छा करेंगे आप। कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर के नाम लिखे हैं, सबसे पहले इन चैप्टर को कर जाइए, जिसमें genetic and evolution, reproduction, biotechnology, ecology, human physiology, diversity, जिसमें चार चैप्टर हैं, ये सबसे पहले करिए। ये करेंगे तो आपका स्कोर अपने आप ही अपलिफ्ट हो जाएगा, ऊपर तक चला जाएगा अपने आप ही। तो इन सारे यूनिट, ये सबसे महत्वपूर्ण यूनिट है और पिछले कई सालों से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, बायोटेक्नोलॉजी से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो सबसे पहले इसमें सेल भी इंक्लूड कर लीजिएगा, मेरे से ये मिस हो गया है, सेल भी इसमें इंक्लूड कर लीजिएगा, ठीक है, सेल भी इसमें इंक्लूड कर लीजिएगा। सेल वाला यूनिट जो है, जिसमें cell unit of life, biomolecule, cell cycle है, वो भी इंक्लूड कर लीजिएगा। तो ये ऐसे टेक्निक यूज करेंगे तो आप अच्छा स्कोर करेंगे। इवन स्मार्ट वर्क भी आपको करना पड़ेगा। स्मार्ट वर्क में मैं हमेशा से बताता हूं कि स्मार्ट वर्क एक ऐसा वर्क है जिसमें आपके टाइम को रिड्यूस करता है, आउटपुट बढ़ा देता है। टाइम को रिड्यूस करना का मतलब मैं बार बार बोल रहा हूं कि सोना को कम नहीं करना है, आपको छः से सात घंटा सोना ही सोना है। स्मार्ट वर्क का मतलब होता है कि आपको लिस्ट बनानी है फिजिक्स केमिस्ट्री बायो की कि कौन से चैप्टर आपने पढ़ा है, कौन से चैप्टर छोड़ दिया है। ऐसे फिजिक्स केमिस्ट्री का लिस्ट बना लीजिए, जो चैप्टर छोड़ा है अभी उसको जल्दी से जल्दी खत्म करिए, उसको करिए।
फिजिक्स में आपको पीवाईक्यू 15 साल के पीवाईक्यू को सॉल्व करना है मल्टीपल टाइम्स। सॉल्व करते हुए हर क्वेश्चन के सामने एक नोटबुक ले लीजिए, हर क्वेश्चन के मतलब जो जैसे 91 क्वेश्चन है, 92 है, उसका फॉर्मूला लिख लीजिए कि कौन सा फॉर्मूला है, उस फॉर्मूला को रिवाइज कीजिए। फिजिक्स में आराम से आपके तीन सौ चालीस, तीन सौ, सॉरी, एक सौ तीस, एक सौ चालीस, एक सौ पचास तक आ सकते हैं। जी हाँ, आ सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन के फॉर्मेट वही रहते हैं, टॉपिक वही रहते हैं, क्वेश्चन के मतलब लैंग्वेज बदल जाता है। NEET मतलब जेई से, NEET का फिजिक्स जो है जेई से बड़ा ही हल्का होता है, तो टेक्निक का इस्तेमाल करके आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो इसलिए आपको ऐसा करना चाहिए। मेरे टेलीग्राम से जुड़ जाइए, आप बहुत अच्छा करेंगे। उसमें मैं रैपिड रिवीजन नोट्स आपको भेज रहा हूँ, जो रात को सोते समय एक बार स्क्रॉल करिए। देखिए, अगर आपको सेलेक्ट होना है ना तो मेहनत तो करना पड़ेगा, बिना मेहनत का कोई विकल्प नहीं है और मेहनत का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। आप सोचेंगे कि आ, यार पंद्रह घंटा कौन पढ़े, पाँच घंटे पंद्रह घंटा का काम पाँच घंटा में कर लें, तो ये वीडियो देखने में अच्छी लगती है, उसका थंबनेल अच्छा लगता है, बट ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। क्योंकि मैं भी एक NEET का एस्पिरेंट रहा हूँ, मैंने भी NEET को क्रैक किया है, डॉक्टर बना हूँ, अब NEET वाले एस्पिरेंट को पढ़ा रहा हूँ। ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। आ, आपको तो पता ही है, अब तो आप तो इतने एक्सपर्ट हो इन सब चीज़ों में कि पंद्रह घंटे का काम आप पाँच घंटे में नहीं कर सकते हो यार, मतलब इट इज़ नॉट पॉसिबल. और हर बच्चे का दिमाग अलग अलग होता है। मुझे तो इस चैप्टर को एक, एक बार में चैप्टर को पढ़ने में तीन घंटा लगता है, दो घंटा लगता है, किसी को एक घंटा लगता है, तो आप कैसे असेस कर पाएंगे? आपको तो मेहनत करना ही पड़ेगा, मेहनत का कोई विकल्प नहीं, मेहनत करना ही पड़ेगा। जितना आपको चाहिए उतना जब तक आप नहीं दोगे आपसे नहीं होगा NEET क्रैक, कभी नहीं हो सकता है NEET क्रैक। तो आपको मेहनत करना पड़ेगा और एक अच्छे डायरेक्शन में। डायरेक्शन का मतलब कि जितने भी तुम्हारे पास कोचिंग इंस्टीट्यूट के मॉड्यूल्स वगैरह इकट्ठा किए हो उसको बेच दो, फ़ायदा नहीं है उसको पढ़ने का, क्योंकि आपको पता है कि NEET में सवाल NCERT से आता है। तो NCERT को मल्टीपल टाइम्स पढ़ो, NCERT को पढ़ने के बाद NCERT पे आधारित क्वेश्चन करो। अब वो क्वेश्चन करने के लिए बहुत सारी किताब खरीद लेते हो, तरह तरह के फालतू फालतू सवाल उसमें पूछे जाते हैं, अपने समय को बर्बाद करते हो। ये सब चीज़ होता है स्मार्ट वर्क, जो समय को सेव करे और उस समय को अच्छे जगह लगाए जिससे आउटपुट जनरेट हो। अच्छे क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है तो मेरे अनअकैडमी के फ्री क्लास में आ जाओ, सुबह नौ बजे शाम को आठ बजे, आप अच्छे क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे, आपका स्कोर और बूस्ट होगा। तो इन सब चीज़ों को इस्तेमाल करके आप अच्छा स्कोर कर सकते हो और अभी से पढ़ के अच्छा कर सकते हो। ठीक है, मैं आपके साथ हमेशा रहूँगा और पूरे NEET के जर्नी के साथ रहूँगा, डेडिकेटेड होके काम करूँगा और आप अच्छा करेंगे इस बात की गारंटी मैं खुद करता हूँ। और एक चीज़ आपको मैं दिखाता हूँ, एक चीज़ आपको दिखाता हूँ मैं, एक सेकेंड, एक चीज़ आपको दिखाता हूँ।
यस, यहाँ पे है। हम्म, अब हम 2 जनवरी से एक बेहतरीन सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं अनअकैडमी के ऊपर, that is called unit wise mock test. धीरे धीरे हम फुल मॉक टेस्ट में आएंगे, बट अभी जैसे अभी हम चैप्टर वाइज कर रहे थे, हर चैप्टर को बेहतर बनाते चल रहे थे, अब यूनिट को करेंगे। जैसे डाइवर्सिटी है तो 4 चैप्टर है, living world, plant kingdom, animal kingdom, biological classification, ये 4 चैप्टर को मजबूत करेंगे। रिप्रोडक्शन के 4 चैप्टर को मजबूत करेंगे, reproduction in organism, sexual reproduction in flowering plant, human reproduction, reproductive health, genetic है तो principle of variation, molecular basis, evolution, ऐसे हर यूनिट वाइज हम करेंगे। और इसमें मैं सोच रहा हूं कि एक एक दिन गैप दे दूं ताकि आप उस गैप के अंदर अपने 3-4 चैप्टर को अच्छे तरीके से पढ़ के आए और मेरे साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस करें, वो भी purely NCERT basis, diagram basis भी क्वेश्चन होंगे, प्योरली NCERT के एक एक लाइन से क्वेश्चन बना के आपके लिए तैयार हो रहा है। और हमारा ये तैयारी जो है 30 तारीख तक कंप्लीट हो जाएगा और हम 2 तारीख से इसको कर रहे हैं। बहुत कमाल का सीरीज़ है, आप सबको 8 बजे डेली अनअकैडमी पे आना है, एक भी क्लास मिस नहीं करना है। Thank you so much.